पत्नी ने किया प्रेमी को फोन और फोन करके पूछा कि पति का क्या हाल है, तो एक प्यार भरा जवाब आया कि उसकी मौत हो चुकी है। दरअसल मामला है वह जयपुर के हरमाड़ा इलाके का है और हरमाड़ा इलाके में एक जो औरत थी उसने अपने ही पति का कत्ल करवा दिया अपने प्रेमी के साथ मिल करके। वह पिछले एक साल से प्लान बना रही थी अपने पति को मारने का, लेकिन वह इस मामले में सक्सेस नहीं हुई और उसने पंद्रह दिन पहले इस मामले की यानी ऐसी वारदात को अंजाम दे दिया और अपने प्रेमी कन्हैया लाल के साथ मिलकर के उसने अपने ही पति का मर्डर करवा दिया और फिर फोन कर करके अपने देवर को बताया कि उसके भैया की मौत हो गई है। दरअसल पूरा मामला है वह इस प्रकार है और पूरी ये जो घटना है यह एक सच्ची घटना है। दोस्तों, ऐसा बहुत बार होता है और ऐसा आज ही नहीं बहुत दिनों से होता आ रहा है और यहाँ हो रहा है। ऐसी महिलाएं हैं जो प्यार में पागल होकर के अपना बनाया बनाया घर उजाड़ लेती है और ऐसा ही मामला यह जो कहानी मैं आपको बता रहा हूं ये एक सच्ची कहानी है और यही कहानी, ऐसी कहानी आजकल के दौर में बहुत ज्यादा हो रही है। दरअसल पूरा मामला है वह जयपुर के हरमाड़ा इलाके का है और हरमाड़ा इलाके में एक रमा कंवर नाम की जो महिला थी वह अपने पति के साथ ही जयपुर में रहती थी और उसका जो पति था वह एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करता था। महिला का 2021 में किसी लड़के के साथ ही संपर्क हो गया और वह उस लड़के से प्यार कर बैठी जिसका नाम था कन्हैया लाल। और कन्हैया लाल था वह भी उसी कंपनी जो थी उसके पास में जो कंपनी थी उसमें कन्हैया लाल भी जॉब करता था। दोनों, उसका पति और कन्हैया लाल दोनों ही कंपनियों में जॉब करते थे। महिला का जो संपर्क था वह कन्हैया लाल के साथ हो जाता है 2021 में। उसके बाद महिला धीरे धीरे प्यार में पागल हो जाती है। लोग कहते हैं ना कि प्यार एक अंधा होता है। प्यार अंधा ही नहीं, प्यार गूंगा बहरा भी होता है, क्योंकि प्यार में कुछ भी सुनाई नहीं देता है, कुछ भी दिखाई नहीं देता है। प्यार है वह इतना परवान चढ़ गया था दोनों का कि दोनों को कुछ भी नहीं दिखा। और जो रमा कंवर थी उसने अपने पति को मारने का एक प्लान बना लिया। वह अपने पति से छुटकारा पाना चाहती थी और वह कन्हैया लाल के साथ शादी करना चाहती थी। वह यही चाहती थी कि अपने पति को रास्ते से हटा करके और कन्हैया लाल के साथ शादी कर ले और अपनी जो बची हुई जिंदगी थी वह हंसी खुशी से बिता सके। ऐसा महिला ने प्लान बनाया और वह सोशल मीडिया के माध्यम से कन्हैया लाल के साथ बातें करने लग गई।
मामला है वह बहुत आगे चला गया था। दोनों का प्यार था वो इतना परवान चढ़ गया था कि दोनों को कुछ नहीं दिखाई दिया। रमा कंवर थी, <clears throat> वह अपने ही जो पति था उसको उसने मारने की एक बड़ी ही साजिश रची और साजिश भी एक ऐसी थी कि पुलिस अगर देखे तो उसको ऐसा लगे कि यह आत्महत्या हुई है, यानी इसका किसी लोगों ने टक्कर मार के और हत्या कर दी गई है या किसी एक्सीडेंट में यह लोग मर गया है। इस प्रकार की वारदात को अंजाम देना चाहा। उसने अपने प्रेमी कन्हैया लाल को बताया और कन्हैया लाल ने जैसे ही कंपनी से छुट्टी हुई तो वह रास्ते में उसके पति को लिफ्ट देने के बहाने गाड़ी में बैठा लिया और एक सुनसान जगह ले जा करके उसने उसके पति को गला रेत करके हत्या कर दी गई। उसके बाद उसके गुप्तांगों को काट दिया गया और उसके उसको सड़क किनारे इस तरह से डाल दिया गया कि पुलिस को लगे कि यह एक एक्सीडेंट हो गया है और एक्सीडेंट में इसकी मौत हो गई है। ऐसे ही एक सनसनीखेज जो मामला था वह हो गया। उसके बाद जैसे ही महिला ने अपने देवर को फोन किया कि उसके भाई की हत्या हो गई है, उसके देवर का किडनी का इलाज चल रहा था, अस्पताल में भर्ती था, वह वहां से सीधा और पुलिस स्टेशन पहुंच जाता है। पुलिस स्टेशन जाकर के उसने मामला दर्ज करवाया और मामले में पुलिस ने शक के दायरे में उसकी पत्नी को ही ले लिया और उसे पूछताछ की तो मामला है वह बड़ा ही गंभीर सामने आया। पुलिस के होश उड़ गए और जो सुन जो लोगों ने देखा सुना उन लोगों के हवाएं निकल गई कि ऐसी भी महिलाएं होती हैं। वही काम हुआ, पुलिस ने जांच पड़ताल की। जांच पड़ताल कर करके पुलिस ने महिला को शक के दायरे में लिया और शक के दायरे में लेकर के महिला से कड़ी पूछताछ की गई और उसके बाद महिला ने बताया कि वह सोशल मीडिया के जरिए कन्हैया लाल नाम के लड़के से बात करती है और वही उसी समय महिला के पास एक मोबाइल मिला और उस मोबाइल की कॉल डिटेल से पता चला कि कन्हैया लाल और महिला जो रमा कंवर थी उसके बीच प्रेम प्रसंग का मामला सामने आया। दरअसल पुलिस ने कड़ी कार्रवाई करते हुए दोनों ही लोगों को पकड़ा और कड़ी पूछताछ की तो दोनों ने अपना जुर्म कबूल कर लिया। और वैसे देखे पुलिस ने बताया, जो डीसीपी था बुडानिया, उसने बताया कि परिवार की जो हालत थी वह काफी खराब थी, क्योंकि उसका जो भाई था वह किडनी के इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती था। का जो उसका पति था रमा कंवर का, वह भी एक प्राइवेट जॉब करता था। तो देखें तो महिला पुलिस ने बताया कि परिवार के अंदर काफी समस्याएं थी और उन समस्याओं के कारण ही ऐसी वारदात हो गई। रमा कंवर थी, वह प्यार में इतनी पागल हो गई थी कि वह अपने ही पति को मरवा दिया। रमा कंवर पिछले रमा कंवर ने बताया कि वह पिछले एक साल से प्लान बना रही है अपने ही पति को मारने का, लेकिन वह इसमें सक्सेस नहीं हुई और पंद्रह दिन पहले उसने अपने ही जो प्रेमी था कन्हैया लाल उसको बताया और उसने उसी के बारे में बता करके उसे बताया कि इसकी हत्या करनी है और इसे रास्ते से हटाना है। तो 27 मई को कन्हैया लाल ने लिफ्ट देने के बहाने उसके जो पति था कजोड़ कजोड़ सिंह राठौड़, उसको उसने मौत के घाट उतार दिया और सड़क किनारे इस तरह से डाल दिया गया कि पुलिस को लगे कि यह एक एक्सीडेंट हो गया। लेकिन और मामला इतना सनसनीखेज था कि उसके जो कजोड़ सिंह राठौड़ था उसके गुप्तांग भी काट दिए गए थे। अगर इस तरह की घटनाओं को देखें तो रूह कांप जाती है, कलेजा है वह चीर जाता है, क्योंकि ऐसे ही वारदात पुलिस ने जब देखा तो पुलिस के पैरों के नीचे से जन जमीन जो खिसक गई, क्योंकि ऐसी वारदात और ऐसा मर्डर हुआ कि उसे देख करके हर एक इंसान की रूह कांप जाती है। और रमा कंवर ने पिछले एक साल से प्लान बना करके पिछले पंद्रह दिनों में ऐसा काम किया और उसने 27 मई को अपने ही पति को मौत के घाट उतरवा दिया और अपने प्रेमी के साथ रहने के चक्कर में उसने अपने यहाँ बना बनाया घर उजाड़ लिया। दोस्तों, ऐसी महिलाएं हैं जो अपना बने बनाया घर उजाड़ लेती है, उनसे उन लोगों को ये नहीं पता होता है कि हम ऐसा कर रहे हैं लेकिन इसका अंजाम है वह क्या होगा। आपको पता है दोस्तों, जब हम बुरा काम करेंगे तो नतीजा बुरा ही होगा और यही काम रमा कंवर के साथ में भी हुआ। उसने सोचा कुछ था लेकिन हो कुछ और गया और ऐसा होता है, ऐसे ही मामलों में ऐसा ही होता है, जैसा हम सोचते हैं वैसा होता नहीं है। और आपको पता है कि गलत करेंगे तो गलत ही नतीजा होगा और यही काम रमा कंवर के साथ हुआ और उसने अपने पति को मरवा करके कन्हैया लाल के साथ रहना चाहती थी, लेकिन उसे ये पता नहीं था जब पुलिस को इस चीज का पता चलेगा तो वो दोनों एक साथ नहीं रह पाएंगे। पुलिस ने दोनों को गिरफ्तार कर लिया और आईपीसी की धाराओं के तहत, अनेक धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज कर करके दोनों को जेल के अंदर डाल दिया गया। तो दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।